हालांकि इस भीड में आप देख कर अंदाजा लगा चुके होंगे कि कॉंग्रिस के कितने नेता और कारे करता हैं एक ही शक्स दिखा बाकी तो आसपास के लोग दिख रहे हैं रास्ते के लोग दिख रहे हैं रागिर उन्हीं के बीच जलेबियां बाटी जा रहे हैं कम से कम हर्याणा चुनाव के नतीजों को लेकर किसान नेता राकेश टिकैट ने बीजेपी पर तंच कसा चुनाव नतीजों पर सवाल उठाते वे टिकैट ने कहा कि ये घजब का खेल है जनता उनके खिलाफे और फिर भी सरकार उनकी ही बन रही है देखो जनता तो वहां नाराज थी वही सरकार से अर अगर इतनी नाराजी के बाद में भी बीजेपी सरकार माजर तो वही देश गड़े मोझागा यह भीका का पुरा पुरा किसान अपनी जमीन नहीं बचा पार है नोकरी नहीं है रोजगार नहीं है तो यह मकड़ जाल हमाई तो समय से बार है जो राजनिती का जो मकड़ जाल है कि यह जनता नाराज और सरकार उनकी बने अगर अधिकारी की कुर्सी पर तौलिया पड़ा है तो उन्हें विधायकों के लिए भी तौलिया लगी कुर्सी का इंतजाम करना होगा अगर अधिकारी सोफे पर बैठे हैं तो विधायकों को भी सोफे पर बिठाना होगा विधायकों के शिकायत पर इस स्पीकर सतीश महाना ने नई वेवस्था ततकाल लागू करने के निर्देश दिये, संसदिय कारे विभा के प्रमुख सचीव ने इस संबन में आपर मुख्य सचीवों, प्रमुख सचीवों, डियेम और कमिशनर्स को पत्र भीजा है। और इस संबन में पिछले दिनों विधायकों ने विधान सभा के अध्यश सतीश महाना से सिकायत की थी, कि कई बार ऐसा होता है कि जो अफसर होते हैं, वो बैटकों में उची कुरसी पर बैटते हैं, तोलिया लगा कर बैटते हैं, और अब इसके बाद जो सिकायत विधायकों की 37 महाना ने इस संबंद में निर्देश जारी कर दिये हैं हम आपको ये कांफरेंस हाल दिखाएंगे ये एक सरकारी कार्याले का आफिस है और उसका ये हाल है और इसमें आप देख सकते हैं ये कुरसियां लगी हुई है बराबर ये कुरसियां है यहां पर वाकाइदा तौल पर बैठ यानी और दूसरी बात, तो जन्पessä दिधी भी सोफे पर बैठेंगे यह आप तस्वीरे देख सकते हैं इसकी बाकादा व्यवस्थाएं भी हो चुकी है, साचना देश भी निर्गत हो गया है, अब जो कुर्सियां है वो यहाँ पर अगर इस हाल में, इस कॉन्फरेंस हाल में अगर कोई बैठक होती है, तो यह कुर्सियां जो लगी हुई है, इनमें सामने की तरफ जो बाकी लोग बैठेंगे, यानि की जो का और दूसरे अफसर है, वो बैठेंगे, और जो मुख्य अफसर और जन प्रतिन्दी होंगे, वो यह तरह की जो यह कुर्सियां है, जो मुख्य कुर्सियां है, इन पर जन प्रतिन्दी और अफसर बैठेंगे, यानि की इस तरह की जो कुर्सिया जन्प्रतिनियों को बिठाया जाएगा वाकाइदा अगर अपसर तौलिया लगी कुर्सी पर बैठते तो जन्प्रतिनियों को भी तौलिया लगी कुर्सी पर बिठाया जाएगा कैमरमन उपेंदर के साथ संकित मिसरा न्यूज 18 लखनो प्रॉपर्टी की विवाद में दो सगे भाईयों की हत्या कर दी गई बेटे के सामने पिता और चाचा कुलहाडी से काट कर मौत की घाट उतार दिये गए जबकि जानलेवा हमले में घायल बेटा और उसकी मास पताल में भरती है गटना खंदौली थाना शेत्र के लोधी पुरा दाउं की है बेताल सिंग और उसके पडूसी रगवीर के बीच एक बीगा जमीन को लेकर विवाद हुआ था रगवीर और उसके भाई सत्यपाल पर बेताल सिंग और उसके परिवार में लाठी और कुलहाडी से हमला कर दिया रगवीर और उसके भाई सत्यपाल की मौत हो गई जबकि रगवीर का बेटा ववे नयों और मांगमी रूप से घायल है पुलिस ने एकारोपी को गिरफ्तार किया है, बाकी की तलाश चलता। पुलिस ने केस दर्च कर आरोपी को गरफ्तार कर दिया है। चंदरपाल के बाल का पिर विपिन अरू है, सोनु और मंगे सु कुमरपाल लवकुस यह लाठी डंडा लेका, घर वाली लाठी डंडे लेका, हमारे घर में आगे बढ़ गे, हमारे घर पर यागा पेल दिया। क्या है, क्या है अजय चलागो इतने उन्सों कहने, उसको समझाओ यह ऐसा क्यों कर रहा हूँ, अजय यह लेका आया है, अब हम उन्सों बारदात कर रहे है। क्या है, इतने यह आगे बढ़ जागो जेक्के, डंडा पटकाना शुरुवी कर दियो जागे।